Hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में admit और confess दोनों के बीच के अंतर को समझेंगे। admit का मतलब होता है सत्य के रूप में स्वीकार करना और confess का मतलब होता है गलती के रूप में स्वीकार करना। अक्सर स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि कब हम admit का यूज करें और, और कब हम confess का यूज करें। इन दोनों का मतलब होता है स्वीकार करना, लेकिन admit का यूज हम तब करते हैं जब हमें सत्य के रूप में स्वीकार करना हो और confess का यूज हम तब करते हैं जब हमें गलती स्वीकार करना हो। सो, चलिए इन दोनों वर्ड को एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। एग्जाम्पल है, I admit that you are abler than I am. I admit that you are abler than I am मतलब यह स्वीकार करता हूँ कि तुम मुझसे अधिक योग्य हो। यहाँ पे admit का यूज हुआ है क्योंकि यहाँ पे सत्य के रूप में स्वीकार किया जा रहा है कि यह स्वीकार करता हूँ कि तुम मुझसे अधिक योग्य हो। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। He confessed his guilt before the जज। He confessed his guilt before the जज। उसने जज के सामने अपना दोष स्वीकार किया। यहाँ पे दोष यानी अपनी गलती को स्वीकार कर रहा है, तो यहाँ पे confess का यूज हुआ है। आशा करता हूँ कि आपको admit और confess के बीच, बीच का जो डिफरेंट है वो समझ आ गया होगा। तो आज के लिए इतना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, keep practicing, bye bye.